मुकेश कुमार, आपका Exam Tour चैनल पर स्वागत है।
स्वागत है, thank you, धन्यवाद।
सबसे पहले आपसे हम पूछेंगे, आप किस बोर्ड में आपका है, कौन सा बोर्ड आप भरे हुए हैं?
मेरा तो रांची बोर्ड था।
रांची बोर्ड।
हाँ।
आपका पीटी में यानी कि सीबीटी वन में कितना अंक आया था?
मेरा सी बी टी वन में एटी टू पॉइंट समथिंग था।
82 पॉइंट देखिए, ये आपसे सब कुछ अपना साझा करेंगे, यानी कि मुकेश जी जो हैं रांची बोर्ड से हैं और इन्होंने जीरो से जिस तरीका से तैयारी किया है, आप देख सकते हैं एक साधारण स्टूडेंट हैं और आपको बताएंगे पढ़ने में भी एवरेज है।
हाँ।
जैसे मैं इनका रूम विजिट किया तो मुझे लगा कि बहुत अच्छे कर गए हैं ये मेहनत के बदौलत। आप ये ना सोचें, आप सही रास्ते पे जाएंगे तो आप ज़बरदस्त कर सकते हैं। जो विद्यार्थी टेंशन ले रहे हैं कि सी बी टी टू में फोर फेज और सिक्स फेज में जो एग्जाम हुआ है, जिस तरीका से प्रश्न पूछा जा रहा है, शायद बहुत मॉडरेट कर दिया गया है, बहुत उल्टा सीधा प्रश्न आ रहा है, तो इन्होंने किस तरीका से तैयारी करके उतना अच्छा अंक प्राप्त किया है, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। और इनमें जो आपको अच्छाई लगे, जो इनका बात आप लोगों को अच्छा लगे कि आपको भी अमल करना चाहिए, आपको भी उस कदम पर चलना चाहिए, तो उस पर आप चलने का प्रयास करेंगे। सबसे पहले आप बताइए, फोर और सिक्स लेवल का आपका एग्जाम सेंटर कहाँ था?
देखिए, मेरा एग्ज़ाम सेंटर तो नागपुर दिया था और मेरा बोर्ड रांची बोर्ड था।
रांची बोर्ड।
हाँ।
आप जब गए वहाँ पे एग्जाम देने के लिए, सभी विद्यार्थी कह रहे हैं कि प्रश्न बहुत मॉडरेट था, बहुत अलग था, क्या आपको भी ऐसा लग रहा है कि प्रश्न मॉडरेट और अलग था?
हाँ, क्वेश्चन का लेवल मॉडरेट तो था, बट मैंने जिस तरह से प्रैक्टिस किया उस अनुकूल तो बोल सकते हैं इजी टू मॉडरेट था।
Easy to moderate.
हाँ।
आप NTPC की तैयारी मतलब इसमें किस तरीका से किए, क्या समय देते थे, कौन सा पैटर्न है, थोड़ा बच्चों को बताइए।
देखिए, जहाँ तक ये तैयारी करने का सवाल है तो बेसिक आप मैथ, रीजनिंग या जीएस किसी भी BOOK से पढ़िए, बट मैंने लगातार रुक्मणी पब्लिकेशन का जितने भी वॉल्यूम आता था उसको मैंने लगातार प्रैक्टिस किया है। जितने भी जी होता क्या है कि रुक्मणी पब्लिकेशन में जितना भी सेट दिया हुआ रहता है, मान लीजिए जीएस का ही बात करें तो जीएस में क्या है कि एक एक सारा ऑप्शन का डिस्कशन दिया हुआ रहता है, और उससे होता क्या है कि
साइलेंट कर दिया। हाँ,
उससे होता क्या है, लगातार जिसे एक क्वेश्चन का डिस्कशन दिया हुआ है तो एक क्वेश्चन का चारों डिस्कशन दिया रहता है। और डिस्कशन से फ़ायदा ये होता है, मान लीजिए एक क्वेश्चन यदि आप किए तो उससे चारों क्वेश्चन कवर हो जाता है। और होता क्या है, जब क्वेश्चन वहाँ पूछता है तो उसी के इर्द गिर्द पूछता है, यानी कि मान लीजिए कोई भी क्वेश्चन लिख दिया, उसी के मान लीजिए जैसे स्वतंत्रता अधिनियम दिया तो वहीं से आसपास में क्वेश्चन उठा के देता है। यदि एक क्वेश्चन मान लीजिए पहला शिफ्ट में दिया, हो सकता है दूसरा शिफ्ट में वही क्वेश्चन दे, और ये प्रक्रिया बार बार चलते रहता है। और डिस्कशन पढ़ने से यही फ़ायदा होता है कि कहीं ना कहीं ज़्यादा मैच करता है।
आप डेली सेट प्रैक्टिस करते थे क्या?
हाँ, डेली, लगभग डेली प्रैक्टिस करते थे एक सेट, और जितना मान लीजिए एक ही सेट एक ही सेट किए उसको अच्छे से देख जाते थे, उसका डिस्कशन डिस्कशन को अच्छे से देख जाते थे, जहाँ प्रॉब्लम होता था मैथ में या जीएस में या रीजनिंग में, उसको देख लेते थे सॉल्यूशन।
डेली। देख लेते।
हाँ।
देखिए इनका कहना क्या है कि rukmini_prakashan का एक पब्लिकेशन है, उनका BOOK आता है, आप सब जानते होंगे। NTPC वॉल्यूम ये लेते थे और करते क्या थे, एक प्रश्न मान लीजिए प्रश्न हल किए, जैसा कि इन्होंने बता रहा है स्वतंत्रता सेनानी से संबंधित कोई प्रश्न हुआ तो उसके बारे में संपूर्ण ज्ञान पीछे दिया रहता है, यानी कि जिसको आप सॉल्यूशन बोलते हैं, जिसको आप डिस्कशन बोलते हैं, मैं सही बता रहा हूँ, तो उस पर ये देखते थे। और जहाँ इनको समस्या होता था, चूँकि देखिए ये स्टूडेंट है, अपना नंबर भी आपको दिखाएंगे, नंबर दिखाइए आप, उसके बाद हम लोग चर्चा करेंगे। नंबर दिखाइए आपका, इनका ऑल ओवर इंडिया में क्या रैंक आ रहा है, ये लोग रैंक चेक करते हैं तो आप देख सकते हैं, ये आप इनका देख सकते हैं।
देखिए मेरा मार्क्स
सबसे पहले बता दें कि मुकेश कुमार नाम हुआ इनका, ओबीसी से आते हैं और इनका टाइमिंग एग्जाम का था तीन, साढ़े तीन पी एम से पाँच पी एम, यही टाइमिंग था। और देखिए ये थोड़ा सा बड़ा कीजिए तो मुकेश जी, थोड़ा सा बड़ा कीजिए नंबर वाला, देखिए यहाँ पे अंठानवे पॉइंट थ्री थ्री कर रहे हैं, तो इन्होंने ज़रूर कुछ अलग किया होगा। तो इनसे हम संपूर्ण जा-, जानकारी आप लोगों को साझा करेंगे। यदि आपको जानकारी अच्छा लगे ये तो आप अपने एग्जाम में, अपने तैयारी में उसे ज़रूर यूज करिएगा। तो इनका अभी तक का जो मेरे से बातचीत हुआ तो ये करते क्या थे, एक सेट प्रैक्टिस डेली करते थे और उस दौरान जहाँ भी इनको समस्या होता था उसको अंडरलाइन कर देते थे और अगला दिन जब दूसरा सेट प्रैक्टिस करने जाते थे तो उसे रिवाइज आप करते थे। ये प्रक्रिया आपका चलता था। सर एक बात और बताइए, जो विद्यार्थी को अभी जैसे लग रहा था कि इत-, इतना में कि आपको कैसा लग रहा है कि इतना प्रश्न हम किए हैं, यदि सभी लोग बोल रहे हैं कि मॉडरेट दिया है, अगर आपका आसान दिया रहता तो आप तो लग रहा है और कर लेते।
जी, बात ये हुआ ना, जब हम एग्ज़ाम सेंटर से निकले तो मैंने अपना दोस्त को बताया कि मैंने 108 अटेम्प्ट लिया।
एक सौ आठ
<clears throat> तो शायद उसको मजाक लगा या तो फिर ऐसे बुरा लगा, शायद वो कम अटेम्प्ट लिया था, हमको लगता है वो 92 या 80 के अप्रॉक्स लिया था अटेम्प्ट। तो जब मुझे वो बताया कि हम तो 92 ही कर पाए, तो मुझे बड़ा शौक लगा कि शायद हम इतना अटेम्प्ट लिए, मेरा लगता है ज़्यादा गलती हो जाएगा, लेकिन पता नहीं। और फिर हम किसी को मतलब ये नहीं बता पाए कि हम इतना अटेम्प्ट लिए, इसीलिए क्योंकि हमको डर लगता था कि सब बोल रहा था क्वेश्चन लेवल बहुत टफ था, बहुत टफ था, और इतना अटेम्प्ट ही नहीं कर पाए। जबकि हमको वहाँ लगा कि नहीं, इजी टू मॉडरेट था, लेकिन मेरे लिए तो क्वेश्चन ठीक था, क्योंकि मैंने 109 क्वेश्चन अटेम्प्ट लिया जहाँ मेरा 101 सही हुआ, 101 सही हुआ और 8 गलत हुआ, तो मेरा 2.67 कट के मेरा 98.33 आ रहा है।
एक सौ एक। देखिए इनको ये बा, बाद में डर लगने लगा, क्योंकि सभी बच्चे निकलते हैं तो अपने अपने दोस्त मित्र इष्ट से बातचीत करते हैं, तो ये भी किए तो इनको उधर से मिला कि नहीं हम इतना ही बना पाए हैं, प्रश्न बहुत वास्ट था, बहुत मॉडरेट था, तो ये लास्ट में किसी से बताते नहीं थे कि मैंने इतना अटेम्प्ट किया है, लेकिन जब आंसर की दिया तो इन्होंने मिलाया तो अपने आप को संतुष्ट पाया। तो देखिए इसका इनका कहने का एक सार मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, चूँकि ये बच्चे हैं सब बात आपसे बता नहीं पाएंगे, लेकिन मैं हज़ारों इंटरव्यू बच्चे लोगों का ले चुका हूं, तो मैं सब लगभग आप लोगों के बीच शेयर करता हूं। इनका कहने का तात्पर्य है कि यदि आप डेली 200-300 प्रश्न अपने आप से गुजार रहे हैं, यानी कि सेट प्रैक्टिस जितना ज़्यादा कीजिएगा उतना बेनिफिट होगा, और उससे भी बेनिफिट क्या होगा कि उसका डिस्क्रिप्शन आप देख रहे हैं, उसका सॉल्यूशन देख रहे हैं, तो आपके लिए अच्छा होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
एक प्रश्न आप बताइए, क्योंकि आप इतना मेहनत करते हैं तो जब कभी आपको ये एनर्जी कहाँ से मिलती है, कैसे लगता है कि इतना कभी-कभी जब आप डिमोटिवेट होते हैं तो क्या करते हैं?
देखिए वो तो खैर परिस्थिति के अनुसार आदमी झेलता है, घर का स्थिति या और भी किसी चीज़ का स्थिति। तो और एक्चुअली होता क्या है, जैसे जैसे टाइम बीतता चला जाता है तो प्रेशर आता जाता है। तो इस अनुसार होता क्या है, मतलब एक्चुअली टाइम तो लोग चार घंटा से पाँच घंटा ही देता है, बशर्ते कि वो रेगुलर टाइम दे। मान लीजिए दो घंटा मैथ में दे रहे हैं सिर्फ, तो कम से कम पचास क्वेश्चन, पचास से साठ क्वेश्चन रेगुलर बना जाइए मैथ का, रीजनिंग का सेपरेटली इसी तरह से पचास से साठ क्वेश्चन, और जीएस, कोई भी जीएस फॉलो कर सकते हैं बेसिक BOOK से। और इसमें क्या लगातार यदि आप ये प्रैक्टिस करता है उसके बाद एक प्रैक्टिस सेट लगाइए, और यदि प्रैक्टिस ये लगातार आप यदि करते हैं तो मुझे नहीं लगता है कि ज़्यादा कोई मेहनत करना पड़ेगा इसके लिए। और चार से पाँच घंटा समय दीजिएगा तो काफ़ी अच्छा होगा।
देखिए यदि अब तो समय आ चुका है, आप पाँच से छः घंटा समय देते हैं और उस समय को यदि आप एक बांध लेते हैं, एक टाइम टेबल बना लेते हैं, ये हम नहीं कह रहे हैं कि आप दीजिए कि हम एक इतना बजे से इतना बजे तक, ये टाइम नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप नहीं पढ़ सकते हैं, आप बाहर रहते हैं, कभी लाइट कट गया, कभी पानी नहीं है, बहुत सारा समस्या हो सकता है। लेकिन आप ये सेट कर सकते हैं कि मुझे डेली दो घंटा मैथ्स पढ़ना है, मुझे डेली डेढ़ घंटा रीजनिंग पढ़ना है, मुझे डेली एक सेट प्रैक्टिस करना है और उसका डिस्क्रिप्शन देख लेना है, उसका सोल्यूशन देखना, ये सब आप टाइम बॉन्ड कर सकते हैं। लेकिन ये तो आप चूंकि आप घर पर बहुत सारे बच्चे नहीं रहते हैं, जो बाहर रहते हैं उनके लिए तो मान लीजिए रूम में रह रहे हैं, अभी अगल बगल अगर रोड वाला रूम है तो दिन में थोड़ा डिस्टर्ब होता है, या लाइब्रेरी में जा रहे हैं, बहुत सारा समस्या होता है। तो आप अपने अनुकूल, ये तो मुकेश जी का रहा कि ये पाँच से छः घंटे देते थे, आपको लगे कि नहीं मुझे और मेहनत करना है तो आप आठ घंटा दीजिए, लेकिन आपको देना पड़ेगा, क्योंकि इतना बड़ा ऑफर, इतना बड़ा अपॉर्चुनिटी अब मिल, मिलने वाला नहीं है।
हाँ तो अपने अनुसार अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं। क्योंकि अब कंपटीशन भी बहुत हाई जा रहा है, अब दिन प्रतिदिन जैसे कट ऑफ बढ़ रहा है, मान लीजिए अभी हो सकता है नाइन्टी एट आया इस तरह से, हमको लगता है कि शायद एटी के अप्रोक्स कट ऑफ रहेगा इसका। मेरिट बनाने के लिए तो एटी प्लस ही जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। इसलिए जितना हो सकता है अब तो सी बी टी टू का मान लीजिए इसके दे ही दिया और लेवल पाँच, लेवल टू, लेवल थ्री का एग्ज़ाम तो अभी बाकी है। और इसके लिए जितना एफर्ट लगा सकते हैं अभी से लगाइए, क्योंकि अभी भी इतना टाइम है, मान लीजिए बीस दिन या जो भी है, इतना टाइम है कि आप एफर्ट लगा सकते हैं, अभी भी अच्छे से तैयारी कर सकते हैं।
तो आपका ऑल ओवर इंडिया में जो रैंक आप लोग देखते हैं कितना आ रहा है?
देखिए मेरा N T P C I Q rank में इसमें लगभग चौदह या पंद्रह रैंक दिखा रहा है, जहाँ तक आप देख सकते हैं।
चौदह या हाँ।
मेरा ऑल इंडिया रैंक में सोलह दिखा रहा है।
देखिए इनका रैंक दिखा रहे हैं, आपको स्क्रीनशॉट भी दिखा देंगे। ऑल ओवर इंडिया में सोलह रैंक है और जोन वाइज तीसरा रैंक है इनका। तो ये अच्छा किए हैं, आप भी अच्छा कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। अभी भी आपके पास समय है, आप इनका जो जिस तरीका से इन्होंने तैयारी किया, आपको अगर अच्छा लगे तो आप कर सकते हैं। और आपसे मैं एक बात बोलूँगा कि जो N T P C C B T two का एग्ज़ाम हुआ है, ये इन्होंने मुझे बताया कि उसका जो तीन शिफ्ट एग्ज़ाम हुआ है, यानी दो शिफ्ट सिक्स लेवल और एक तीन शिफ्ट हुआ है, उन शिफ्ट का क्वेश्चन आ चुका है मार्केट में rukmini_prakashan का।
दो शिफ्ट, एक शिफ्ट
और उसके अलावा माने बारह सेट प्रैक्टिस दिया गया है जो उसी पर आधारित है, आप उसे लेकर अभी जो समय बचा हुआ है लास्ट तैयारी कर सकते हैं।
उसको खरीद करके लाइए मान लीजिए, और उसको जितना प्रैक्टिस कर सकते हैं, क्योंकि वो लेवल जो है वो इसी के बेस्ट पे बनाया गया और सारा क्वेश्चन लगभग इसी लेवल का आ रहा है, इसलिए आप जितना प्रैक्टिस कर सकते हैं कीजिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा।
एक मैं लास्ट में आप लोगों को बात बोलूँगा कि आप इस बात को समझें कि कोई भी शिफ्ट होगा तो बैलेंस किया जाता है। बैलेंस का अर्थ क्या हुआ कि मान लीजिए इसमें आपसे पूछ दिया कि लखनऊ स्वतंत्रता अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता अधिवेशन के अध्यक्षता किसने किए या देख देख में किनके हुआ या वहाँ पे सेना कौन थे, तो अगला शिफ्ट में दिल्ली वाला पूछ सकता है किन्होंने नेतृत्व किया। या आपसे मान लीजिए इस बार पूछ दिया कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन है, तो अगला शिफ्ट में यह भी पूछ सकता है कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री महिला कौन है। ये सब बैलेंस किया जाता है। तो आपसे मेरा हाथ जोड़कर विनती है, जितने भी अभ्यर्थी देख रहे हैं रेलवे के, वह अभी से उस BOOK को लें और लग जाएं। और एक काम आप जरूर करेंगे, मान लिया जाए अगर आपको लगेगा कि कहीं कम पड़ रहा है तो आप अपने स्तर से तैयारी को छोड़े नहीं, अच्छा से तैयारी करें। ये बारह दिन समझिए कि आपको बारह से पंद्रह दिन में आपको अपने आप में परिवर्तन लाना है और अपने आप में ये दिखना चाहिए कि आप एक अधिकारी हैं और अधिकारी की तरह आप मेहनत करें। जिस तरीक़ा से जॉब होता है, लोग सुबह दस बजे से चार बजे तक जाते हैं, यदि विद्यार्थी वहीं कर दे तीन माह तो ज़रूर हो जाएगा, बहुत ज़्यादा।
बहुत ज़्यादा। हाँ हाँ, पाँच से छः घंटा रेगुलर यदि एफर्ट लगाए ना तो वही काफ़ी है।
एक
एक्चुअली होता है क्या, लोग तो बैठे रहते हैं, समय तो बीत जाता है, छः घंटा मान लीजिए बारह घंटा या अठारह घंटा, लेकिन एक्चुअली उतना पढ़ नहीं पाता है लोग। यदि आप अच्छे से एफर्ट लगाते हैं, मान लीजिए पाँच से छः घंटा ही एफर्ट लगाते हैं, तो टाइम काफ़ी है, बशर्ते वो जितना भी टाइम लगाए मन से लगाए।
चलिए अब इसी पर हम लोग समाप्त करेंगे। यह आप लोग मुकेश जी को सुन रहे थे और इनका स्क्रीनशॉट डाल दिया जाएगा, आप देख सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।